आपने विशेष राज्य का दर्जा का तो बात हम बराबर कर ही रहे हैं। विशेष राज्य का दर्जा मिलना चाहिए बिहार को।
तीन साल हुआ सर आपके कार्यकाल का इस वाले का, क्या कहेंगे?
बिहार के मुख्यमंत्री nitish kumar ने एक बार फिर से केंद्र पर निशाना साधते हुए बिहार को विशेष राज्य दर्जा देने की मांग की है। बताते चले हम आपको कि दरअसल मुख्यमंत्री nitish kumar आज मुख्यमंत्री उद्यमी योजना के पहले किस्त वितरण करने के समारोह में शामिल हुए थे। ये आयोजन दरअसल उद्योग विभाग की तरफ से रखे गए थे। जब मुख्यमंत्री nitish kumar इस आयोजन में शामिल हुए तो मुख्यमंत्री nitish kumar ने पहला किस्त वितरण भी कर दिया। इसके बाद मुख्यमंत्री केंद्र पर निशाना साधते हुए ये कहते नजर आए कि हम लगातार विशेष राज्य का दर्जा मांग रहे हैं। हमने कई बार कहा है कि बिहार को विशेष राज्य का दर्जा दिया जाए, लेकिन केंद्र सरकार में बैठी बीजेपी कभी भी विशेष राज्य के दर्जा के लिए हामी नहीं भरती है। हम लगातार विकास कर रहे हैं, लेकिन अगर बिहार को और भी तेजी से विकसित करना है तो विशेष राज्य का दर्जा देना ही पड़ेगा। केंद्र सरकार कुछ करती है नहीं, कोई योजना बनाती है नहीं, सिर्फ हम लोगों को परेशान करने का काम करती है। साथ ही साथ मुख्यमंत्री nitish kumar ने ये भी कहा कि हम लगातार विकास का काम कर रहे हैं, अभी और बिहार को विकसित करने के लिए पाँच साल का समय जाएगा, लेकिन अगर विशेष राज्य का दर्जा मिल जाता है तो जो काम पाँच साल में होगा वो दो ही वर्ष में हो जाएगा, लेकिन केंद्र सरकार विशेष राज्य का दर्जा नहीं दे रही है। मंच से ये तमाम बातें मुख्यमंत्री nitish kumar कहते नजर आए, लेकिन जब मीडिया कर्मियों के पास पहुंचे तो ये भी उन्होंने कहा कि हम इतना विकास का काम करते हैं, लेकिन फिर भी हमारे विकास कहीं नहीं छपता, कोई भी पेपर में मेरे विकास का काम नहीं छपता है, बल्कि दूसरे लोग जो कम काम करते हैं वही मीडिया कर्मी छापते हैं। इस दौरान जब मीडिया कर्मियों से मुख्यमंत्री nitish kumar ने बातचीत की तो वहां भी मुख्यमंत्री ने कहा कि हम लगातार विशेष राज्य का दर्जा मांग रहे हैं, तो केंद्र सरकार को विशेष राज्य का दर्जा देना चाहिए। आप सुनिए कि इस दौरान मुख्यमंत्री nitish kumar ने क्या कुछ कहा।
जी नाराज क्यों हैं? नाराज क्यों हैं?
राज्य के दर्जे की मांग आपने की, आपने विशेष राज्य के दर्जे की मांग की है, फिर से विशेष राज्य के दर्जे की मांग की है आप। आपने विशेष राज्य के
तीन साल हुआ सर आपके कार्यकाल का इस वाले का, क्या कहेंगे?
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
ये लो मुंह मीठा करो, आज मैंने अपना जॉब छोड़ दिया, अब हम पूर्णिया वापस जाएंगे।
जॉब छोड़ दिया है मतलब? ये घर कैसे चलेगा, हम करेंगे क्या और माँ बाबूजी क्या बोलेंगे?
इसलिए मैं एक और मिठाई का डब्बा लाया, अपने business के लिए लोन अप्रूव हो गया।
अरे लोन अप्रूव हो गया वो तो ठीक है, लेकिन पूर्णिया में हम रहेंगे कहाँ? अपना घर भी तो नहीं है वहाँ।
इसलिए तो एक और मिठाई का डब्बा अलग से लाया हूँ। हमने पूर्णिया में घर ले लिया है, पूर्णिया के ई होम्स पैनोरमा में।
पूर्णिया में पैनोरमा ग्रुप लेकर आए हैं ई होम्स पैनोरमा, बड़ा घर, आलीशान जिंदगी और अत्याधुनिक सुविधाओं के संग।
अरे अरे अब क्यों मुंह मीठा करवा रही हो?
क्योंकि हम घर वापसी जो कर रहे हैं।
घर वापसी की खुशी पूर्णिया में ई होम्स पैनोरमा के संग। E Homes Panorama, luxurious lifestyle redefined.